नाउ स्टूडेंट्स देखिए ये क्वेश्चन आया आपका 2013 में, फटाफट इसको डिस्कस कर लेते हैं। कह रहा है median of the following data is 525। तो मीडियन आपको यहाँ दिया हुआ है। अब सुनिए, जब भी मीडियन दिया रहता है एग्जाम में, ठीक है, और मिसिंग फ्रीक्वेंसीज आपको पूछता है, ठीक है, ये इसकी टेबल हमने पहले से ही ले रखी है ताकि जो है हमारा टाइम ना वेस्ट हो यहाँ पर, ठीक है स्टूडेंट्स। तो देखो जीरो टू हंड्रेड फ्रीक्वेंसी कितनी है, तो ये जो फ्रीक्वेंसी, ये फ्रीक्वेंसी आपको दी हुई है यहाँ पर, ठीक है ना। हंड्रेड टू टू हंड्रेड की फ्रीक्वेंसी फाइव है, टू हंड्रेड टू थ्री हंड्रेड की फ्रीक्वेंसी एक्स है, इस तरीके से, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको मिसिंग फ्रीक्वेंसीज एक्स और वाई निकालना है। तो जब भी आपको मीडियन क्वेश्चन में दिया रहता है बच्चों, ये ग्रुप्ड फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल है, तो जो मीडियन बच्चों अगर यहाँ पर दिया हुआ है आपको, ठीक, तो आपको सबसे पहले यहाँ मीडियन क्लास निकालना है। अब मीडियन क्लास कैसे निकालते हैं, तो जवाब है यहाँ एन बाई टू से नहीं निकालेंगे मीडियन क्लास, यहाँ कैसे निकालेंगे, ये जो मीडियन दिया हुआ है जाके देखेंगे 525 कौन से इंटरवल में आता है, तो जाके चेक करो कौन से इंटरवल में, क्योंकि भाई जो मीडियन है वो आता तो यहीं से होता है अब इंटरवल्स में ही से, है ना। हाँ, तो ये वाली जो क्लास है आपकी कौन सी, 500 टू 600, ये हो जाएगी आपकी क्या, मीडियन क्लास। तो लिख देते हैं यहाँ पर, ये हो जाएगी आपकी क्या, मीडियन क्लास। तो इस तरीके से मीडियन क्लास सेलेक्ट करते हैं बस। अब ये देखिए क्लासेस की फ्रीक्वेंसी दी हुई है, तो यहाँ पर हमने इसको लिख दिया है फ्रीक्वेंसी इसको, ओके। और सुनो, फ्रीक्वेंसी दी है ना जीरो टू हंड्रेड की टू, हंड्रेड टू टू हंड्रेड की फाइव, ठीक है, टू हंड्रेड टू थ्री हंड्रेड की कितनी है एक्स, और इस तरीके से लिख दिया। अब ये वाला कॉलम हम लोगों को बनाना है, और कैसे बनाना है ये मैंने आपको बताया है, कैसे बनाते थे याद करिए इसको, याद है। इसको यहाँ कॉपी करेंगे, फिर two plus five seven, seven plus x, seven plus x, seven plus x में ट्वेल्व ऐड करोगे nineteen plus x, nineteen plus x में सेवनटीन ऐड करोगे थर्टी सिक्स प्लस एक्स, इस तरीके से आता जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपको एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी होती है, तो मैंने आपको बताया है कि यहाँ दो इक्वेशंस बनेंगी। कैसे, एक इक्वेशन तो कहाँ से बनेगी, समीशन एफ आई से, यानी कि सभी फ्रीक्वेंसीज को ऐड कर दीजिए। तो जब सभी फ्रीक्वेंसीज को आप ऐड करोगे समीशन एफ आई, ठीक, तो यहाँ क्वेश्चन में दिया हुआ है हमें कि टोटल फ्रीक्वेंसी कितनी है, हंड्रेड है, यानी कि समीशन एफ आई दिया हुआ है। एक तो इन्होंने दिया है, एक हम निकालेंगे, तो हम कैसे निकालेंगे, यहाँ पर समीशन एफ आई ध्यान से चेक करो, इन सबको ऐड कर दो, ठीक। तो चलो ऐड करते हैं इन सबको, कितना हो जाएगा यहाँ से समीशन एफ आई, चलो ऐड करो, x प्लस वाई को बाद में लिखना, बाकी सबको ऐड कर लो, ठीक। तो कितना हो जाएगा फाइव प्लस टू सेवन, ठीक है, सेवन प्लस ट्वेल्व कितना होता है नाइनटीन, है ना, और नाइनटीन प्लस सेवनटीन, हाँ ऐड कर लेते हैं भाई, नाइनटीन और प्लस सेवनटीन कितना होता है, हाँ बताइए क्या डाउट है, नहीं एक्स प्लस सेवेंटी सिक्स कैसे हो जाएगा, अच्छा ठीक है, हाँ तो आप बोल सकते हो सेवेंटी सिक्स हो जाएगा, हाँ ठीक है, तो ये वाला लास्ट वाला ले सकते हो आप, ये सेवेंटी बिल्कुल सही आपने दिमाग लगाया, एक्स और वाई तो छोड़ देंगे तो obviously seventy six plus x plus y होगा, क्योंकि इन सब का जो सम होता है वो फाइनली क्या होता है, देखो बात समझो ना, हम ऐसा क्यों नहीं कर रहे हैं ये भी आप समझ लो, इसलिए अभी मैं यहाँ, ये तो हमें ही बनाना है ना भाई, चलो कोई बात नहीं, बना लिया तो आप यहीं से ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से भी ले सकते हो, ठीक है ना। तो ये भी आपने सही बताया बिल्कुल कि जो लास्ट वाली क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होती वही समीशन एफ आई होती, तो इन सबको जब आप ऐड करोगे, ठीक है, तो आपका यही आ जाएगा। तो यही क्या होता है आपका समीशन एफ आई होता है, बस, ठीक है, क्या दिक्कत है। तो यहाँ से इसको कॉपी कर लीजिए, सेवेंटी सिक्स और प्लस एक्स प्लस आई, ठीक है ना। तो ठीक है, ये भी बच्चों को पता चल गया होगा जो देख रहे होंगे, ठीक है ना, कि भाई जो आपकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होती है लास्ट वाली वही आपका समीशन एफ आई होता है, ठीक। तो एक समीशन एफ आई तो आपने निकाला, ठीक है ना, और एक समीशन एफ आई इन लोगों ने दिया था 100, तो ये जो 76 प्लस x प्लस y इसको 100 के इक्वेट कर दीजिए, है ना, बस कोई दिक्कत नहीं है, कर लो कर लो भाई कर लो, ठीक है। ये तो मैं जस्ट ऐसे ही ले आया हूँ क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चंस करा चुका हूँ ऐसे, ठीक है ना। तो ये देखो यानी कि 76 और plus x plus y is equals to कितना हो जाएगा बताओ, 100, ठीक है। 76 उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, कितना बचेगा, 100 माइनस 76 कितना होता है, 24। तो यानी कि एक इक्वेशन यहाँ से बनेगी x plus y is equals to 24, ये हो गई फर्स्ट। एक इक्वेशन और बनती, वो कहाँ से बनेगी, मीडियन के फॉर्मूले से, याद है, ठीक है ना। तो मीडियन का फॉर्मूला ग्रुप्ड फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए क्या होता था, याद करो, L plus N by two minus C F upon F और इंटू में एच, ठीक। तो यहाँ से देखो एल, एल क्या होता है, lower limit of the median class, तो मीडियन क्लास की लोअर लिमिट कितनी है, 500, तो एल की जगह क्या रखोगे, 500 और प्लस एक चीज़ और, मीडियन की जगह क्या रखोगे, मीडियन कितना दिया हुआ है, 525, ठीक। तो यहाँ लेफ्ट हैंड साइड हम क्या रखेंगे, 525, ठीक, 525, ओके। नाउ एल की वैल्यू 500 और एन बाई टू कितना हो जाएगा, एन बाई टू का मतलब 100 बाई टू, 100 बाई टू कितना होगा, 50, ठीक है। सो 50 हो गया एन बाई टू की जगह, और माइनस क्यू सी एफ का मतलब जो मीडियन क्लास है उसकी प्रीसीडिंग क्लास की मीडियन, उसके प्रीसीडिंग यानी कि उसके पहले वाली क्लास की, इसके पहले वाली प्रीसीडिंग क्लास की क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ये रही, ये आपका सी एफ है, ठीक। और एफ क्या होता है, frequency of the median class, तो मीडियन क्लास की फ्रीक्वेंसी कितनी है, 20 है, ओके। तो ले जाके यहाँ रख देंगे, कितना आ जाएगा बताओ सी एफ की जगह। अब ध्यान दो जरा, यहाँ जब आप सी एफ की वैल्यू रखोगे तो ब्रैकेट में रखोगे, ठीक है ना, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो ये जो सी एफ है आपका, क्योंकि यहाँ बाहर माइनस लगा है ना, कितना रखोगे, 36 प्लस कितना हो जाएगा एक्स, ओके, ये लीजिए। और अपॉन में कितना है, इसको करली ब्रेसेस में चेंज कर लो। एफ, एफ कितना है आपका, cumulative frequency of the median, sorry frequency of the median class 20, और एच क्या होता है, क्लास साइज, किसका क्लास साइज, मीडियन क्लास का क्लास साइज कितना है, upper limit minus lower limit, 600 minus 500 कितना हो जाएगा आपका, 100, ओके। सो इस तरीके से एच कितना हो जाएगा आपका, 100। बस अब इसको सॉल्व कर लो। अब देखो ट्वेंटी वन ज़ा ट्वेंटी और यहाँ आ जाएगा फाइव, ट्वेंटी फाइव ज़ा हंड्रेड, ठीक। तो यहाँ से ये 500 इधर आएगा, five twenty five minus five hundred twenty five और इज इक्वल्स टू में यहाँ क्या बचेगा, 50, चेक कर लो ब्रैकेट में 50 और माइनस से ब्रैकेट ओपन करोगे माइनस थर्टी सिक्स और माइनस का एक्स हो जाएगा, ठीक। और इंटू में बाहर क्या बचा, 5 बचा। अब यहाँ से हो जाएगा 25 is equals to 50 minus thirty six कितना होता है, 14, सही है ना, 50 माइनस थर्टी सिक्स कितना होता है, 14, तो यहाँ से होगा 14 माइनस एक्स, ओके। और अगर आप थोड़ा सा ध्यान दो तो ये वाला 5 बाहर मल्टीप्लाई कर रहा है, तो उधर ये मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड कर देगा, तो 25 by five is equals to कितना आ जाएगा, 14 माइनस एक्स, ओके। और फाइव वन दा फाइव फाइव दा ट्वेंटी फाइव, करेक्ट। फिर बस अब आ गया, क्या आ गया, 5 is equals to 14 minus x, है ना। तो माइनस एक्स को इधर लेके आओगे प्लस हो जाएगा, 5 को उधर लेके आओगे माइनस हो जाएगा, यानी कि x is equals to 14 minus five nine, तो x इज इक्वल्स टू कितना आ गया, 9 आ गया। तो ये x का वैल्यू आप ये वाली इक्वेशन में रख दीजिए, तो x की जगह आपने क्या रखा, 9 और प्लस y, है ना, is equals to 24, okay. 9 जाके उधर सब्ट्रैक्ट करेगा, 24 माइनस 9 कितना हो जाएगा भाई, 24 माइनस 9 16, तो y is equals to sixteen आपका आंसर आ गया। X नाइन है, y सिक्सटीन है, कर लीजिए।